तो गाइज़ क्या आप minecraft खेलना चाहते हो लेकिन आपके पास एक लो एंड पीसी है? तो ये वाली वीडियो सिर्फ आपके लिए ही होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप salwyrr client को इंस्टॉल कर सकते हैं, वो भी फ्री में और अपने क्रैक्ड अकाउंट के साथ। इससे पहले मैंने lunarclient पे भी एक वीडियो बनाई है, उसे देखने के लिए आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। तो जल्दी से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको salwyrr client की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, जो कि है guys W W W dot Salwyrr dot com. और गाइस अगर आप इस वेबसाइट पे नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे इसका परफॉर्मेंस का ग्राफ भी दिखाई देगा, जिसमें आप देख सकते हैं कि इसकी जो परफॉर्मेंस है वो ऑप्टिफाइन और lunarclient से बहुत ही ज़्यादा है। तो गाइस इसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सिंपली डाउनलोड का बटन दबाना है और गाइस उसके बाद आपको यहाँ विंडोज़ वाले में चूज़ करना है। अगर आपके पास लिनक्स है तो आप वो भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास विंडोज़ है तो मैं यही चूज़ करने वाला हूँ। और गाइस इसके बाद आपका जो इंस्टॉलर है ये गाइस यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो गाइस जल्दी से अब मैं अपनी डेस्कटॉप की स्क्रीन पे चलता हूँ। तो मैंने गाइस इस इंस्टॉलर को अपने डेस्कटॉप पे ला दिया और गाइस आपको सिंपली इस पे डबल क्लिक करके इसे एक बार रन कर देना है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे ऐसे चेकिंग अपडेट्स और उसके बाद डाउनलोडिंग का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे कुछ टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा। तो कुछ टाइम तक वेट करने के बाद गाइस आपको अपने डेस्कटॉप पे salwyrr लॉन्चर का ये शॉर्टकट मिल जाएगा और गाइस आपको सिंपली इस पे डबल क्लिक करके इसे ओपन कर देना है। तो ये ओपन होने के बाद कुछ ऐसा दिखता है और गाइस आपको सिंपली यहाँ पे जो आपका रैम है ना, यहाँ पे आपको ये सेट करना पड़ेगा और गाइस आपकी लैंग्वेज सेट करनी पड़ेगी। तो गाइस लैंग्वेज तो मैं यहाँ पे इंग्लिश रखने वाला हूँ और रैम मेरे पास फोर जी बी है, तो मैं यहाँ पे ना टू जी बी रखने वाला हूँ, या फिर मैं टू पॉइंट फाइव जी बी के आसपास इसे रख देता हूँ ताकि मुझे कोई लैग ना हो खेलते वक्त। तो बेसिकली ये आपके पीसी टू पीसी डिपेंड करेगा, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपने पीसी के जो रैम है उससे हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा रख दो। जैसे अगर आपके पास सिक्स जी बी रैम है तो आप इस पर थ्री पॉइंट फाइव रख दो, अगर आपके पास टू जी बी रैम है तो आप वन पॉइंट फाइव रख दो। लेकिन गाइस तो भी आप इसे अलग अलग सेट रैम सेटिंग्स पे चेक भी कर सकते हो, लेकिन आपके पास पीसी में जितना रैम है उससे ज़्यादा नहीं रखते ना। जैसे अगर मेरे पास फोर जी बी रैम है, अगर मैंने इसे फोर जी बी से थोड़ा सा भी ज़्यादा रख दिया तो गाइस ये आपके पीसी में इशू कर सकता है। इसलिए गाइस आप कभी भी अपने पीसी के रैम से ज़्यादा नहीं रख देना। तो मैं फिलहाल यहाँ पे इसे टू पॉइंट फाइव जी बी रख देता हूँ। और गाइस यहाँ पे मैंने वर्जन अपना सेलेक्ट कर दिया वन पॉइंट एट, क्योंकि गाइस मैं अभी बेड वॉर्स खेलने वाला हूँ इसमें। तो एक काम करते हैं, मैं इसे जल्दी से प्ले दबा के ओपन कर देता हूँ। तो ओपन होने के बाद गाइस आपको ये कुछ ऐसे दिखेगा और गाइस आपको यहाँ पे सिंपली अपना यूजर नेम, मेल एड्रेस और पासवर्ड करके इसे यहाँ पे साइन इन कर देना है। तो गाइज मैं ये जल्दी से कर देता हूँ। ओके, तो गाइज मैंने यहाँ पे अपना यूजर नेम लगा दिया और गाइज अब मैं यहाँ पे साइन अप करने वाला हूँ। तो गाइज अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और गाइज यहाँ पे आप इसकी क्लाइंट की सेटिंग में पूरी सेटिंग्स की चेंज कर सकते हैं। तो गाइज सबसे पहले आपको यहाँ ऑप्शंस में जाकर आप यहाँ पे अपनी नॉर्मल सेटिंग्स कॉपी कर लेना जो कि आप minecraft में यूज करते हो। तो गाइज मैं ना आपको रिकमेंड करूंगा कि आप मेरी वाली सेटिंग्स यूज कर देना, बस रेंडर डिस्टेंस और एफपीएस आप अपने मर्जी से रख सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे कुछ ऐसी सेटिंग्स रखने वाला हूँ, तो आप मेरी वाली सेटिंग्स पूरी की पूरी कॉपी कर लेना।
जब आप यहाँ पे स्किन्स वाले ऑप्शन में जाएंगे तो आप गाइज यहाँ पे लोकल फाइल्स में स्किन्स का फोल्डर खोल सकते हैं। और गाइज स्किन्स का जो फोल्डर है वहाँ पे गाइज आपको अपनी ओरिजिनल स्किन पेस्ट करनी है। तो मैं अपनी गाइज स्किन थोड़े टाइम बाद पेस्ट करने वाला हूँ यहीं पे। और उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, सिंगल प्लेयर और मल्टीप्लेयर। तो यहाँ पे भी आप आराम से खेल सकते हैं। तो गाइज सिंगल प्लेयर में खेलने के लिए आपको जैसे ही आप यहाँ पे सिंगल प्लेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अकाउंट ऐड करने के लिए कहेगा। तो आप सिंगल प्लेयर में जाने के लिए ना ऑफलाइन अकाउंट में जाके अपना यूजर नेम यहाँ पे डाल देना। तो मैं फिलहाल यही डाल देता हूँ।
तो गाइस आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे 60 के अराउंड FPS आ रहे हैं। और गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप इसके मोस्ट ऑफ द मॉड्स जो है ना वो ऑफ कर देना, क्योंकि गाइस बहुत से मॉड्स ऐसे भी है जो कि लैग करा देते हैं, जैसे कि guys motion blur, item physics etcetera. तो आपको सिंपली इन्हें टॉगल करके ऑफ कर देना है। और गाइस एट द एंड मुझे salwyrr client मतलब lunarclient से उतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। मतलब ये नॉर्मल minecraft लॉन्चर से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है, लेकिन अगर आप इसे कंपेयर करेंगे lunarclient या फिर फेदर क्लाइंट से तो उसके कंपैरिजन में ना ये थोड़ा कम ही FPS देता है। भले ही स्टार्टिंग में इनकी वेबसाइट पे ग्राफ में दिखा रहा था कि ये lunarclient से बहुत ज़्यादा FPS देता है, लेकिन सच बताऊं तो ऐसा मुझे नहीं लगता। बाकी आपका इसके बारे में क्या कहना है ये आप मुझे comment से बता देना। तो गाइस उम्मीद है कि ये वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो गाइस अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।